इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और किसी व्यक्ति की सोचने और व्यवहार करने की क्शमता पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और उन्मात के उपचार में उप्योग किया जाता है। इसका उप्योग अवसाद और द्वित्रूवी विकारों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। एबलिटर दस टेबलेट भोजन के साथ या बिना भोजन की इस सुभा के समय लिया जा सकता है। हाला कि इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्थर बनाय रखने में मदद मिलती है। खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यक्ता है यह आपके डॉक्टर द्वारा तै किया जाएगा ताकि आपको अपने लक्षनों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। इससे धीरे धीरे बढ़ाया जा सकता है। आपको बहतर महसूस करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। किसी भी खुराक को न छोड़ें और बहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोस पूरा करें। यह महत्वपून है कि यह दवा आपके डॉक्टर से बात किये बिना अचानक बंध न हो क्योंकि इससे आपके लक्षन और खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामानने साइड इफेक्ट्स में सिर्दर्द, ठकान, जी मिचलाना, उल्टी और धुंदली द्रिष्टी शामिल हैं। यह चक्कर आना और नींद आने का भी कारण बनता है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यक्ता हो। कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये दुश्प्रभाव हल नहीं होते हैं या खराब हो जाते हैं। आप यह दवा ले रहे हों तो आपका डॉक्टर समय समय पर आपके रक्त शर्करा और कॉलिस्ट्रॉल के स्तर की निगरानी करेगा। अपने चिकित्सक को सूचित करें यदि आप इस दवा को लेते समय मनोदशा या व्यवहार में कोई असामाने परिवर्तन, नए या बिगरते अवसाद या आत्महत्या के विचार विक्सित करते हैं। दवा लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। आपको शराब पीने से बचना चाहिए क्योंकि इससे कुछ दुश्प्रभाव बढ़ सकते हैं।